नमस्कार दोस्तों स्वागत करता हूँ आप सभी का एक बार फेड़ से हमारे यूटूब चैनल दोस्तों चाड़क की नीतिकी एक महत्पूर वीडियो आपके समझ प्रस्तूत कर रहा हूँ चाड़क की नीतिको पूरी तरह और बहतर धंग से समझने के लिए इस वीडियो को बिलकुल अंत तक जरूर देखिए क्योंकि अधूरा ग्यान हम ऐसा नुक्सान दायक होता है दोस्तों ऐसा कहा जाता है कि आउरत का ये एक अंग चुना सबसे बड़ा पून्य माना जाता है इस अंग को चुने मातर से बदल सकती है आपकी किसमत और सबसे जल्दी लोग ब जαता है इसलिए महिलाओं के सम्भान की बात हमारे समाद के लोगों के दौरा की जाती है ऐसा कहाजाता है कि जो कोई ब्यक्ति सच्छे मं से इस्त्री का सम्मान करता है तो उस ब्यक्ति को अपने जीबन में कए भी भी किसी तरह की परेशानिका सामना नहीं करना पड़ता ह आपको यह बात मालूम है कि अगर आप इस्त्रियों के सरीर की एक खास अंग को छूते हैं तो आपको महापुन्य मिलता है और आपकी सोई हुई किसमत जाग उठती है अगर आपको नहीं पता तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको इस्त्रिय के उस अंग के बारे में बताएंगे जिसे छूने से किसी भी विएक्ति की सोई हुई किसमत बदल जाती है दोस्तों के प्याव सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि बाद में आप वीडियो की भाबनाव में खो जाएंगे और लाइक करना भूल जाएंगे और एक व्यक्ति के जीवन में इस्तिनिया उसके साथ कई स्वरूप में रहा करती हैं एक इस्तिरी ही किसी व्यक्ति की मा होती है तो किसी की बहन और किसी की बहु अलग-अलग स्वरूप में इस्तिनिया मनुस्य के जीवन में खुसिया लाने का काम करती हैं इस्तियों के बगैर पूरुसों का इस धर्थी पर अस्थित भी असंबब है। एक इस्तिरी ही पूरुस की हर एक खुशी और दुख में उसका साथ निवाती है। और दोस्तों इसके साथ ही साथ एक इस्तिरी को उसके जीवन में बहुत सारे दर्द भी सहने पड़ते ही जीवन में आने वाले हर एक दर्द को आराम से सहने वाले एक इस्तिरी बिपरी से बिपरी परिस्तितियों को भी हसी-खुसी जहल लेती है कठिन से कठिन परिस्तियों में भी हमेशा अपने चेहरों पर मुस्कान बनाए बाले महिलाए अपने बच्चों को भी अच्छे अच्छे संसकार देने का काम भी करती है इसके अलाबा एक इस्तिरी अपने बंस को आगे बढ़ाने में भी अपनी अहम भूम का निभाती है सारे जन्मों का पुन्न भी मिलता है और इसके साथ ही साथ उस ब्यक्ति को अपने जीवन में कामियाबी भी बहुत आसानी से मिल जाती है इस तिनियों के पैर छूने से मिलने वाले आसिरबाद की बज़े से ब्यक्ति के जीवन से निरासा का अंत हो जाता है निरासा का अंत होने के कारण मनुस्य के अंदर सकारात्मक उड़जा का प्रबाख होने लगता है जिसकी बज़े से ब्यक्ति धीरे-धीरे सफल होने लगता है दोस्तों हमारा आज का वीडियो बस यही तक था आसा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कमेंट सेर करना बिलकुल भी मत भूल तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे किसी ऐसा ही ग्यान मर्धा का और नालिजबल वीडियो के साथ